तो यार एक बार फिर से सोचो, क्या तुम्हें सही में Canada में गाड़ी की ज़रूरत है? एक ऐसी कंट्री जहाँ पे इतना बढ़िया ट्रांजिट सिस्टम है, क्या तुम्हें वहाँ पे सही में गाड़ी की रिक्वायरमेंट है? I know transit system की भी खुद ही कुछ प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन क्या तुम थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करके अगर साल के हज़ारों डॉलर दस दस पंद्रह पंद्रह हज़ार डॉलर अगर तुम बचा पा रहे हो तो क्या वो ट्रेड ऑफ मतलब वर्थ इट नहीं है? तो आज हम इसी टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं कि Canada में गाड़ी ओन करने का एक्चुअल प्राइस क्या होता है। जो आप अप फ्रंट पे करते हो गाड़ी की जो कॉस्ट होती है, उसके अलावा कितने और खर्चे होते हैं जो कि गाड़ी की खुद की कॉस्ट से ज़्यादा हो जाते हैं यार। तो उस चीज़ के बारे में हम बात करेंगे, कब आपको गाड़ी लेनी चाहिए, कब आपको गाड़ी नहीं लेनी चाहिए, किस किस सिनेरियोज में जो है आपको गाड़ी की रिक्वायरमेंट है और कहाँ कहाँ जो है आप कॉम्प्रोमाइज़ या फिर थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकते हो और काफ़ी सारे पैसे बचा सकते हो, उस चीज़ के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो अगर आपका गाड़ी लेने का फ्यूचर में Canada में प्लान है या फिर अगर आपके पास ऑलरेडी गाड़ी है, कुछ भी हो, ये वीडियो एंड तक जरूर देखना। और यार टाइम के साथ साथ ना मेरा भी पर्सपेक्टिव काफ़ी चेंज हो गया। पहले मैं सोचता था कि जैसी मेरी पढ़ाई खत्म हो गई मैं वैसी गाड़ी ले लूँगा, लेकिन अब मेरा पता नहीं थोड़ी थिंकिंग बदल गई है। जैसे जैसे मैं लोगों को ऑब्जर्व करता हूँ, जिन लोगों के पास गाड़ियाँ हैं, जिन लोगों के पास गाड़ियाँ नहीं हैं, ऐसे भी कुछ लोगों को मैं जानता हूँ जो कि पाँच पाँच छः छः साल से Canada में रह रहे हैं, आ, काम भी कर रहे हैं, घूमने भी जा रहे हैं, लेकिन उनके पास गाड़ी है ही नहीं और वो कितने हज़ारों डॉलर बचा रहे हैं, वो भी वो मुझे जब बताते हैं तो मुझे लगता है कि भाई ये तो क्या सही डिसीजन है। लेकिन मैं इस वीडियो में आपको ये नहीं बताने वाला कि क्यों आपको गाड़ी नहीं लेनी चाहिए, मैं आपको ये बताने वाला हूँ क्यों आपको गाड़ी लेनी चाहिए और कहाँ कहाँ आपको गाड़ी नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। पहली मिस्टेक मैं आपको बता दूं जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, वो ये है कि Canada आते ही मस्टैंग, चैलेंजर, चार्जर इस टाइप की गाड़ियों में मत पड़ना। प्लीज़ ये वाली गाड़ियाँ मत लेना, उसके बहुत सारे रीजंस हैं। नंबर वन, जब आप नए नए Canada में आते हो ना तो आप कोई भी गाड़ी लो, आपको बहुत हाई इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ेगा अगर आप लोन पे लेते हो तो, ठीक है। आ, उसके बाद दूसरी चीज़ आपको काफ़ी ज़्यादा हाई इंश्योरेंस पे करना पड़ेगा अगर आप इंडियन लाइसेंस पे गाड़ी चलाते हो तो। उसके अलावा जब लोग यहाँ के रूल्स और यहाँ के ड्राइविंग से यूज टू नहीं होते तो टिकट्स मिलने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं। अगर आपको एक टिकट मिल गई पाँच सौ, छः सौ या आठ सौ, हज़ार डॉलर की, तो आपको वो फाइन पे ऑफ करना पड़ता है, वो आपके इंश्योरेंस में भी शो होता है, आपके ड्राइविंग रिकॉर्ड में भी शो होता है, तो वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है। उसके बाद अगर कोई आप महंगी गाड़ी लेते हो और आप अब इंडियन लाइसेंस के साथ चला रहे हो, आपने यहाँ पे ट्रेनिंग नहीं ली है, तो आपके एक्सीडेंट के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट होता है तो डेफिनेटली आपको इंश्योरेंस का तो क्लेम मिल ही जाएगा, लेकिन आपका इंश्योरेंस और बढ़ जाएगा। मैंने यहाँ पे ऐसे ऐसे लोगों को देखा जो कि चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ भी इंश्योरेंस जो है यहाँ पे पे कर रहे हैं इंडियन लाइसेंस पे। तो प्लीज़ ये गलती मत करना। अगर आपके पास India में एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे आके आप you know change करा सकते हो, वो प्रोविंस के रूल्स के हिसाब से डिपेंड करता है। बट अगर आप इंडियन लाइसेंस पे गाड़ी ले रहे हो डेफिनेटली आपको काफ़ी हाई इंश्योरेंस पे करना पड़ेगा। जहाँ पे एक बंदा अपने इंडियन लाइसेंस पे चार सौ इंश्योरेंस पे कर रहा है, अगर आपके पास कैनेडियन लाइसेंस होगा तो आप दो सौ या ढाई सौ पे करोगे, तो आप बहुत पैसे वहाँ पे बचा लेते हो। ये तो मैं मंथली बात कर रहा हूँ, अगर आप एनुअली देखो तो आप हज़ारों डॉलर्स बचा रहे हो। और same goes with interest rate, अगर आप Canada आके गाड़ी परचेस करते हो लोन पे तो आपको हाईएस्ट इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा क्योंकि आपकी कोई यहाँ पे क्रेडिट हिस्ट्री नहीं है, ठीक है। छः से नौ परसेंट यूजुअली लोग पे करते हैं। अगर आपके पास कोई क्रेडिट हिस्ट्री नहीं है या फिर अगर आपको आए हुए जो है एक या दो साल ही हुए हैं अभी, तो आपको अराउंड हायर ब्रैकेट में पे करना पड़ेगा, अराउंड नौ परसेंट, साढ़े नौ परसेंट पे करना पड़ेगा। और जैसे जैसे आपकी एक अच्छी क्रेडिट हिस्ट्री बिल्ड होगी, आप जो है अपना फ़ोन भी अगर आपने लोन पे लिया हुआ है या फिर अगर आपने और चीज़ों में जो है आप क्रेडिट का यूज़ करते हो तो आपकी क्रेडिट हिस्ट्री बढ़िया हो जाएगी और जो है आपको इंटरेस्ट रेट टाइम के साथ साथ जो है कम मिलने लग जाएगा। जो लोग यहाँ पे पिछले दस या पंद्रह साल से रह रहे हैं उनको काफ़ी कम इंटरेस्ट रेट पे घर और गाड़ियाँ मिल जाती हैं, लेकिन जो लोग नए आते हैं उनको काफ़ी हाई इंटरेस्ट रेट देना होता है। तो इसलिए अगर आप वेट करके लेते हो, अगर आप जो है अपनी स्टडी खत्म होने तक का वेट कर रहे हो एटलीस्ट तो तो आपको जो है एक अच्छा इंटरेस्ट रेट मिलेगा, आप थोड़ा एक साउंड डिसीजन भी ले पाओगे क्योंकि आपको फिर नॉलेज भी ज़्यादा हो जाएगी। और साथ में तब तक आपका जो है दो साल में तो यार कैनेडियन लाइसेंस भी आपका बन जाएगा। अगर आप India से लाइसेंस लेके आए तो उसको ट्रांसफ़र करवा लेना, जो जो भी आपकी प्रोविंस के रूल हो, और नहीं तो यहाँ पे आके बनवा लेना। और एक बार पढ़ाई खत्म हो उसके बाद सोचो भाई गाड़ी लेने का। तो यार ये तो बात हुई गाड़ियों की, लेकिन अगर आप अभी India में हो और फ्यूचर में Canada आ रहे हो तो एक आपको मैं एक और मनी हैक बता देता हूँ, जो कि है कि आप अपना Canada का सिम India से ही लेके आओ। और इसके काफ़ी सारे एडवांटेजेस हैं। नंबर वन कि आपके घर में फ्री में होम डिलीवरी होगी सिम की, आपको काफ़ी सही प्लान मिलेगा जो कि है फोर्टी डॉलर्स में ट्वेंटी फाइव जीबी डेटा, जो कि काफ़ी अमेजिंग प्लान है। यहाँ पे अगर आप Canada में आके भी प्लान फाइंड करोगे तो आपको ऐसा प्लान मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। जब आप Canada के एयरपोर्ट पे लैंड होगे तो सिम एक्टिवेट अपने आप हो जाएगा, आपको कोई झंझट नहीं लेना पड़ेगा सिम फाइंड करने का, एक अच्छा प्लान फाइंड करने का। आप इजीली अपना नंबर हर जगह दे पाओगे और आपका काफ़ी टाइम भी बहुत बच जाएगा। तो मेरे डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, आपको उस पर जाना है, अपनी डिटेल्स फिल इन करनी है, उसके बाद आप Canada का सिम ले सकते हो। अब बात करते हैं वापस गाड़ियों की। और यार जब तक आपका जो है काम में रिक्वायरमेंट नहीं है ना गाड़ी की, जैसे कुछ लोग तो फूड डिलीवरी करते हैं, कुछ लोग जो है ऊबर करते हैं, कुछ लोग जो है उनका सिक्योरिटी में चाहिए होता है, जो लोग सिक्योरिटी की जॉब करते हैं उनकी रिक्वायरमेंट होती है कि भाई गाड़ी होनी चाहिए, तो उस केस में जो है आप गाड़ी डेफिनेटली लो क्योंकि उसमें आपकी रिक्वायरमेंट है। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि यार मुझे कॉलेज ये है बस से नहीं आ जाता, या यार मैं जो काम पे जाता हूँ बड़ा दूर पड़ जाता है, मुझे ना आधा घंटा एक्स्ट्रा लग जाता है काम पे आने में अगर मैं बस से जाता हूँ तो मैं गाड़ी ले लेता हूँ। लेकिन अगर आप कंपेयर करो ना जो आपकी गाड़ी लेने की कॉस्ट है और आप जो बस का आपका जो बस पास है उसके आप पे कर रहे हो, तो आप बहुत ज़्यादा पैसे बचा रहे हो। अगर आपको एक अच्छी फ्यूल एफिशिएंट गाड़ी लेनी है जो कि आप अगले चार पाँच साल तक चला पाओ, तो यूजुअली लोग जो है पाँच से दस हज़ार के बीच में एक स्वीट स्पॉट होता है कि इतने तक की तो गाड़ियाँ लेते ही हैं। बाकी जिन लोगों को ज़्यादा शौक होता है भाई मस्टैंग चैलेंजर स्पोर्ट्स कार लेनी है, Canada आए हैं तो शो ऑफ करना है, तो वो जो है भाई चालीस पचास हज़ार की भी गाड़ियाँ लेते हैं, या फिर सेकेंड हैंड वही गाड़ियाँ महंगी वाली गाड़ियाँ सेकेंड हैंड ले लेते हैं बीस तीस हज़ार में। और सेम गोज विद मेंटेनेंस, अगर आपको गाड़ी लेनी है तो आपको मेंटेनेंस भी रेगुलरली करवानी पड़ेगी, और भी काफ़ी सारे खर्चे आते हैं, आपको विंटर टायर्स डलवाने पड़ेंगे, आपको जितनी भी स्नो रिमूवल वाले जो इक्विपमेंट्स होते हैं उन पर सारी वन टाइम इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, बहुत सारी चीज़ें लेनी पड़ती हैं गाड़ी के अंदर। अगर आपको बैकअप कैमरा लगवाना है, क्योंकि फिर एक बार आपकी गाड़ी आ जाती है ना तो आपको थोड़ी बहुत अपग्रेड्स कराने पड़ते हैं टाइम के साथ साथ, मेंटेनेंस बेसिकली करानी पड़ती है हर तीन या चार महीने बाद जो आपको सर्विस करानी पड़ती है जो कि सौ डेढ़ सौ डॉलर की होती है। तो by the end of the year जो कि गाड़ी आपने पाँच हज़ार की ली थी ना, वही गाड़ी आपको बारह से पंद्रह हज़ार की पड़ जाएगी अगर आप ये सारे खर्चे उसमें मिला दो। अगर कोई गाड़ी आपने दस हज़ार की ली थी तो वो गाड़ी आपको बीस हज़ार पच्चीस हज़ार तक ही पड़ सकती है, डिपेंड्स ऑन कि आपका इंडियन लाइसेंस है या फिर आपका इंश्योरेंस कितना है या फिर आपका इंटरेस्ट रेट कितना है।
लेकिन at the end of the day आपने जितने खर्च करे थे आपके उससे ज़्यादा ही लग जाएंगे, जितना आपने सोचे भी नहीं थे ना उससे ज़्यादा आपके पैसे लग जाएंगे। और ये हर बंदे के साथ होता है, ये कोई नई बात नहीं है, ये चीज़ मैंने ऑब्जर्व करी है यहाँ पे रह के, ठीक है। अगर आप नए नए Canada में आते हो आपको लगेगा कि अच्छा इतने की तो गाड़ी ले लेते हैं, उसके बाद जो आगे और इन्वेस्टमेंट्स लगनी शुरू होती है ना, अगर आपका कुछ टूट गया, कुछ ख़राब हो गया, कुछ फिक्स कराना है, you know oil leak हो गया या फिर ब्रेक पैड रिप्लेस कराने, बहुत सारे खर्चे होते हैं यार गाड़ी के साथ, जो कि अगर आप ट्वेल्थ के बाद आते हो, अगर आप नए नए Canada में आते हो, अगर आपने पहले कोई गाड़ी ओन नहीं करी हो तो आपको नहीं पता होता उन चीज़ों के बारे में ज़्यादा। मैंने खुद आज तक कभी कोई गाड़ी ओन नहीं करी, मैंने बस India में जो है पापा की गाड़ी थोड़ी बहुत चलाई थी, उसके अलावा मैंने ऐसे कोई गाड़ी ओन नहीं करी, तो इसलिए मुझे भी ज़्यादा नहीं पता। मैंने इस वीडियो को बनाने के लिए भाई बहुत लोगों से कॉन्टैक्ट करा है। अब बात करते हैं कहाँ कहाँ आपको गाड़ी नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। नंबर वन चीज़, अगर आपका जो कॉलेज है और आपका जो वर्क प्लेस है वो ट्रांजिट एक्सेसिबल है, वहाँ तक आराम से बस जाती है, आप बस में बैठ के जा सकते हो, तो प्लीज़ गाड़ी की पे इन्वेस्टमेंट मत करो। इवन जहाँ पे मैं काम करता हूँ ना, वहाँ पे बस जाती भी नहीं, वहाँ पे जो है अराउंड मुझे दो या तीन किलोमीटर पैदल वॉक करके जाना पड़ता था, तो मैंने इलेक्ट्रिक स्कूटर ले लिया rather than buying a car, ठीक है। उसके बाद मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हैं जो कि तुम जाके चेकआउट कर सकते हो। तो वो भी एक मेरा ऑल्टरनेटिव था कि भाई मैं गाड़ी तो नहीं लेनी, लेकिन मैं ये चीज़ ले सकता हूँ, दो हज़ार की इन्वेस्टमेंट कर सकता हूँ, जो कि वन टाइम इन्वेस्टमेंट थी। उसके बाद मुझे उस पर कोई खर्चा नहीं करना पड़ा। पैंतीस डॉलर का मैंने अपना फ़ोन होल्डर लगाया, तीस पैंतीस डॉलर का एयर टैग लगाया और बस वो चले आ रही है। इलेक्ट्रिसिटी मेरे रेंट में इंक्लूडेड है तो वो फ्री रहती है। तो मैंने अपनी साइड से वो ऑल्टरनेटिव जो है चूज़ करा। गाड़ी नहीं ली क्योंकि मुझे पता था गाड़ी के साथ बहुत सारे खर्चे आ जाएंगे जो कि मैं अभी अफोर्ड नहीं कर सकता इन स्टूडेंट लाइफ में। सेकंड सिनेरियो, अगर आपको घर पे कोई गाड़ी पिकअप एंड ड्रॉप करने आती है आपके वर्क प्लेस से, फॉर एग्जांपल कुछ लोगों की फील्ड जॉब होती है, कुछ लोग कंस्ट्रक्शन में काम करते हैं, तो घर पे एक वैन आती है, उसमें सारे बंदे बैठते हैं और उसके बाद वो किसी फील्ड पे आते हैं, किसी कंस्ट्रक्शन साइट पे आते हैं। या फिर अगर आप कोई network you know network technician हो, आपकी अलग अलग जगह पे जो है रूट्स होते हैं और वहाँ पे आपको कोई गाड़ी लेने आ रही है या फिर आपको कोई गाड़ी कंपनी की तरफ से दी जाती है चलाने के लिए, तो वहाँ पे आपको गाड़ी की रिक्वायरमेंट नहीं है। और तीसरी चीज़, अगर आपका वर्क फ्रॉम होम है, और work from home is an amazing thing, आपके कितने सारे खर्चे कम हो जाते हैं आपको पता भी नहीं चलेगा। पूरे दिन आपको घर पे बैठे काम करना है और आपको गाड़ी की भी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है। मैंने काफ़ी सारे लोगों को देखा जो कि वर्क फ्रॉम होम करते हैं, उनके पास गाड़ी है नहीं, उनको पाँच छः साल हो गए हैं Canada में। अगर आपको एक वर्क फ्रॉम होम जॉब मिल जाए तो डेफिनेटली वो ले लो और आपकी गाड़ी के हज़ारों डॉलर जो है वो बच जाएंगे। अब यार कभी भी इंपल्सिव डिसीजन मत लेना। मुझे याद है कि जब अभी मैं लास्ट ईयर Canada में जब आया था और जब पहली बार मैंने स्नो देखी थी, स्नो पड़ी थी और स्नो में कितना मुश्किल हो गया था, मेरा इलेक्ट्रिक स्कूटर भी नहीं चल रहा था, मुझे पैदल जाना पड़ता था काम पे। तो वहाँ पे मुझे पता चल गया था कि भाई यार यहाँ पे तो यार बिना गाड़ी के काम नहीं हो सकता। लेकिन अगर आप थोड़ा टाइम लोगे, थोड़ा सोचोगे उसके बारे में, थोड़े दिन मैंने बिताए स्नो में, उसके बाद मुझे लगा कि हाँ यार ठीक है यार, ये इससे भी हम डील कर सकते हैं, इतनी कोई मेजर थिंग नहीं है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि अगर आप एक सिंपल सी भी गाड़ी ले रहे हो, बेयर मिनिमम गाड़ी भी ले रहे हो ना एक पाँच हज़ार डॉलर की, तब भी आपकी by the end of the year जो टोटल कॉस्ट है वो अराउंड बारह से पंद्रह हज़ार डॉलर तक समअप होंगी सब कुछ मिला के, ठीक है। और वहीं अगर आप एक ट्रांजिट पास लेते हो ना जो कि आपको अनलिमिटेड ट्रैवल अलाउ करता है किसी भी बस में, किसी भी स्काई ट्रेन में, इवन सी बसेस में जो कि शिप्स चलती हैं पानी पर, जो पैसेंजर व्हीकल्स होती हैं, पैसेंजर शिप्स होती हैं, उनमें भी अनलिमिटेड आप ट्रैवल कर सकते हो पूरे महीने के लिए, कितनी बार भी चढ़ो, कितनी बार भी उतरो, कहीं पे भी जाओ, और आपको खुद गाड़ी चलानी भी नहीं पड़ती, बस बैठ जाओ, टैप करो कार्ड और पीछे बैठ जाओ बस में, तो ठीक है। अगर आप वो वाला पास भी लेते हो तब भी आपके पूरे साल के जो खर्चा होता है ना वो सिर्फ दो हज़ार डॉलर के अराउंड होता है। डिपेंड्स कि आप कौन सी प्रोविंस में रहते हो। ब्रिटिश कोलंबिया में हल्का सा महंगा है, टोरंटो साइड जो है थोड़ा सस्ता है, तो वो डिपेंड करता है। लेकिन अब आप खुद कंपेयर करो, एक तरफ एक बेयर मिनिमम गाड़ी जिसमें कोई ऐसा सेफ्टी फीचर नहीं है, कोई सिक्योरिटी फीचर नहीं है, बहुत पुराना मॉडल है, देखने में भी ऐसा कुछ खास नहीं है क्योंकि बेयर मिनिमम बस चलाने लायक गाड़ी है, वो गाड़ी आपको पाँच हज़ार डॉलर की पड़ेगी और by the end of the year उसकी कॉस्ट जो है अराउंड बारह से पंद्रह हज़ार हो जाएगी। और वहीं अगर आप एक बस पास लेते हो, एक कंपस कार्ड या फिर ट्रांसिट पास लेते हो, तो वो आपको पड़ेगा एनुअली सिर्फ दो हज़ार डॉलर का। लेकिन अब आप अगर कंपेयर करोगे एक गाड़ी और एक बस पास की कॉस्ट, तो आप दस हज़ार डॉलर मिनिमम बचा रहे हो पर ईयर अगर आप एक कंपस कार्ड के साथ, एक बस पास के साथ, एक ट्रांसिट पास के साथ जाते हो तो, और गाड़ी अगर आप अवॉइड करते हो तो। और ये तो मैं तब बता रहा हूँ जब आपने कोई सस्ती सी गाड़ी ली। अगर आपने दस हज़ार डॉलर, पंद्रह हज़ार डॉलर, बीस हज़ार डॉलर एक मस्टैंग ले ली, उससे भी गाड़ी ले ली, तो आपका देखो इंश्योरेंस भी हाई होने वाला है, ठीक है। Also depends on safety feature, अगर आपके सेफ्टी फीचर आपकी गाड़ी में ज़्यादा है तो इंश्योरेंस उससे कम भी हो जाता है, लेकिन आपकी गाड़ी की वैल्यू पे भी डिपेंड करता है, तो इंश्योरेंस यूजुअली हाई होता है अगर आप एक महंगी गाड़ी लेते हो तो। और अगर आप ऐसी कोई गाड़ी ई एम आई पे लेते हो तो डेफिनेटली भाई आपका जो है उसका इंटरेस्ट रेट भी जो है इसमें लग जाएगा। तो बस यार मैं आपको इन चीज़ों के बारे में अवेयर कराना चाहता था, क्योंकि यही चीज़ें मैंने रियलाइज़ करी हैं पास कुछ महीनों में। मैंने काफ़ी लोगों से बात करी है जिनके पास गाड़ी है और जिनके पास गाड़ी नहीं है, और मैंने यही चीज़ें ऑब्जर्व करी हैं। और बाकी आपकी कॉल है कि आपको गाड़ी लेनी है या फिर नहीं लेनी, एंड डिसीजन तो भाई आपका ही है। मैं आपको बस जो है एडवाइस कर सकता हूँ, आपको जो है नया पर्सपेक्टिव दे सकता हूँ, बाकी आपकी मर्जी है। और I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मैंने Canada से रिलेटेड काफ़ी सारी और इंटरेस्टिंग वीडियोस अपने चैनल पर बनाई हुई हैं, तो वो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। और मेरी Instagram आईडी भी यहीं कहीं आ रही होगी, वहाँ पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो। अगर आपको कुछ क्वेश्चन है, कुछ पूछना है, वहाँ पे मैं स्टोरीज पे अपडेट डालता रहता हूँ Canada से रिलेटेड, तो वो भी आप जाके चेकआउट कर सकते हो। बाकी इस वीडियो में इतना ही। This was Samarjeet signing off.